हेलो फ्रेंड्स, बाल विकास के अपने लास्ट वीडियो में हमने शैशवावस्था जो टॉपिक था आपका कंप्लीट कर लिया था। शैशवावस्था में कौन-कौन से शारीरिक परिवर्तन होते हैं, कौन से मानसिक परिवर्तन होते हैं, कौन से संवेगात्मक परिवर्तन होते हैं, कौन से भाषा विकास कैसे होता है, ये सारी चीज़ें हमने देखी थी। आज की वीडियो में हमारी जो नेक्स्ट स्टेज है डेवलपमेंट की, ह्यूमन डेवलपमेंट की, वो है बाल्यावस्था। ठीक है, तो हम इसकी बात करेंगे, बाल्यावस्था के बारे में पढ़ेंगे। तो बाल्यावस्था को चाइल्डहुड भी कहते हैं। इसमें किस एज के बच्चे आते हैं, तो छः वर्ष से लेकर बारह वर्ष तक के जो बच्चे हैं वो बाल्यावस्था में आते हैं। और कहीं कहीं इसे दो भागों में बांटा भी गया है, मैंने आपको बताया था, पूर्व बाल्यावस्था, उत्तर बाल्यावस्था। ठीक है, पूर्व बाल्यावस्था में दो से पाँच तक के बच्चे आ जाते हैं, दो वर्ष से लेकर पाँच वर्ष तक के, और पाँच वर्ष से लेकर ग्यारह वर्ष तक के बच्चे किसमें आते हैं, उत्तर बाल्यावस्था में आते हैं। ठीक है, तो दोनों ही याद रखना। यह जन्म के बाद की दूसरी अवस्था है। यह अवस्था बालक की आदतों, व्यवहार, रुचि व इच्छाओं के निर्धारण के समय होती है। ठीक है, अगर हम बात करें तो जन्म की दूसरी अवस्था कौन सी होती है, पहली अवस्था तो कौन सी होगी, शैशवावस्था होगी। दूसरी अवस्था कौन सी होगी, बाल्यावस्था होगी। ठीक है, तो यह जन्म के बाद की दूसरी अवस्था है। यह अवस्था बालक की आदतों, व्यवहार, रुचि व इच्छाओं के निर्धारण का समय होती है। ठीक है, तो ये ऐसा समय होती है जिसमें बालक की आदतें जो होती हैं वो आनी शुरू हो जाती हैं, कौन कौन सी आदतें पड़ती हैं, उसका व्यवहार समझ में आने लग जाता है कि गुस्सैल होगा या बहुत अच्छा होगा। ठीक है, हर तरीके का उसका इंटरेस्ट किसमें होगा, ये चीज़ें पता चल जाती हैं, इसमें इच्छाएं उसकी पता चल जाती हैं, तो ये सारा निर्धारित हो जाता है इस अवस्था में। बाल्यावस्था की कुछ परिभाषाएं देख लेते हैं। ठीक है, तो बाल्यावस्था की परिभाषाएं कई जगह पूछी जाती हैं। ठीक है, टेट वगैरह में भी आपसे पूछ लिया जाएगा। तो सबसे पहले कॉल एवं ब्रूस के अनुसार देख लेते हैं बाल्यावस्था क्या है। तो इन्होंने कहा कि बाल्यावस्था जीवन का अनोखा काल है। किसने कहा था? तो कॉल एवं ब्रूस ने कहा था कि बाल्यावस्था क्या है, तो जीवन का अनोखा काल है। ठीक है, ऐसे किसी ट्रिक से भी याद कर सकते हैं। ठीक, कॉलगेट एवं ब्रुश करके याद कर लो। ठीक है, कि कॉलगेट ने कहा था कि हाँ ये जीवन जो होता है वो अनोखा काल होता है। ठीक है, क्योंकि इसी टाइम हम लोग ब्रश करते हैं तो दांत शाइनिंग मारते हैं, तो ऐसे करके कोई ट्रिक बना लो। तो बाल्यावस्था जो है वो जीवन का क्या है, अनोखा काल है। ठीक है, ये कॉल एवं ब्रुश ने कहा था। दूसरा है रॉस के अनुसार। रॉस ने क्या कहा कि बाल्यावस्था को मिथ्या परिपक्वता का काल कहा जाता है। ठीक है, मिथ्या परिपक्वता क्या होता है, तो परिपक्वता का मतलब होता है मैच्योरिटी। ठीक है, देखिए अब हम इस एज में हैं तो हम अपने आप को मैच्योर समझते हैं, हमें लगता है कि हम सही और गलत को समझते हैं कि क्या चीज़ सही है क्या चीज़ गलत है, हम इसका डिसीजन ले सकते हैं। ठीक है, तो बाल्यावस्था में क्या होता है कि बच्चा जो होता है वो छः से बारह वर्ष तक का होता है, तो उसे पता है कि वो सही डिसीजन ले रहा है, वो मैच्योर है, लेकिन वो मैच्योर होता नहीं। ठीक है, वो ऐसे रिएक्ट करता है कि नहीं उसे सब पता है, उसे सब आता है, लेकिन वो सही डिसीजन नहीं ले पाता। तो इसलिए इसे बाल्यावस्था को मिथ्या परिपक्वता का काल किसने कहा है, रॉस ने कहा है, कि उसे बच्चे को तो लगता है कि वो मैच्योर है, लेकिन वो मैच्योर होता नहीं है। ठीक है, तो इसे मिथ्या परिपक्वता का काल किसने कहा है, रॉस ने कहा है। तीसरा है सिगमंड फ्रायड के अनुसार। ये दोनों इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट लिखा है तो उसे अच्छे से याद कर लेना। सिगमंड फ्रायड ने कहा है कि बालक बाल्यावस्था को काम की प्रसुप्तावस्था भी कहते हैं। ठीक है, बाल्यावस्था को क्या कहते हैं, तो काम की प्रसुप्तावस्था भी कहते हैं। जैसे कि हमने शैशवावस्था में पढ़ा था कि बच्चा हमेशा काम करने के लिए तैयार रहता है। अब इसमें क्या होता है, बच्चा थोड़ा थोड़ा बचने की कोशिश करता है काम से कि ठीक है कर देंगे, नहीं करेंगे, ये वो करके। पहले तो हमेशा एक्टिव रहता है कि हाँ हम काम कर ही देंगे, लेकिन इसमें थोड़ा सा ढीले करने लग जाता है, आलस करने लग जाता है, ठीक है। तो इसे काम की प्रसुप्तावस्था किसने कहा है? तो सिगमंड फ्रायड ने कहा है। फिर किलपैट्रिक के अनुसार देख लेते हैं। किलपैट्रिक ने कहा है कि बाल्यावस्था प्रतिद्वंद्वात्मक समाजीकरण का काल है, ठीक है। तो किलपैट्रिक ने यह कहा कि बाल्यावस्था जो है प्रतिद्वंद्वात्मक समाजीकरण का काल है, मतलब हमेशा लड़ने अड़ने के लिए तैयार रहता है, ठीक है, किसी भी चीज़ से गुस्सा हो जाता है, लड़ने लग जाता है, ठीक है, बात बात पे। तो ये किलपैट्रिक ने कहा है। तो किल से आप याद रखते हैं, किल मतलब होता है मारना, तो किलपैट्रिक से याद रख सकते हैं, इसने लड़ाई झगड़े की बात की है, ठीक है। तो किलपैट्रिक ने क्या कहा कि जो बाल्यावस्था है वो प्रतिद्वंद्वात्मक समाजीकरण का काल है, ठीक है। इसमें हम लोग लड़ना बढ़ना, बहस वहस करना शुरू कर देते हैं। अब हम पढ़ेंगे बाल्यावस्था की विशेषताएं। 2022 और 23 में ये क्वेश्चन पूछा गया है कि बाल्यावस्था की विशेषताएं बताइए। तो जान लेते हैं कि क्या-क्या करैक्टरिस्टिक्स होती हैं बाल्यावस्था की, चाइल्डहुड की। तो पहला है कि जीवन का अनोखा काल। तो बाल्यावस्था को क्या कहा जाता है? तो जीवन का अनोखा काल कहा जाता है। ये चीज़ याद रखना कि जीवन का अनोखा काल किसे कहा जाता है? तो बाल्यावस्था को कहा जाता है। एक नंबर में पूछेगा आपसे। दूसरा है कि प्रारंभिक विद्यालय की आयु भी किसे कहा जाता है? तो वो भी बाल्यावस्था को कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये इस एज में बच्चे जो होते हैं वो विद्यालय जाना शुरू कर देते हैं, ठीक है। जैसे कि बाल्यावस्था की एज कितनी है, तो अगर पूर्व बाल्यावस्था की एज देखें तो 2 से 5 वर्ष तक है, और फिर उत्तर बाल्यावस्था की कितनी है तो छः से, सॉरी, छः से लेकर 11 वर्ष तक, ठीक है। तो ये बाल्यावस्था का जो टाइम पीरियड आ रहा है, और इसी एज में बच्चा विद्यालय जाना भी शुरू करता है। जैसे 6 से 14 वर्ष तक का निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार दिया गया, तो उसमें 6 वर्ष से बच्चे जाना शुरू करते हैं ना विद्यालय। और अगर हम लोग प्री प्राइमरी में जाएँ तो वो 3 वर्ष से शुरू कर देते हैं। तो ये जो एज होती है वो पूर्व बाल्यावस्था में आती है, ठीक है। तो इसलिए इसे प्रारंभिक विद्यालय की आयु कहते हैं कि इसमें बच्चा जो है पढ़ना लिखना शुरू करता है, ठीक है, उसे विद्यालय जाना वो शुरू करता है, इसलिए इसे प्रारंभिक विद्यालय की आयु भी कहा जाता है और जीवन का अनोखा काल भी कहा जाता है। और देख लेते हैं और क्या विशेषताएं हैं। तीसरा है कि मूर्त एवं प्रत्यक्ष चिंतन की अवस्था। अब आप सोच रहे होंगे कि मूर्त शब्द क्या होता है, प्रत्यक्ष चिंतन क्या है, ये बहुत सुनेंगे आप आगे, ठीक है। तो मूर्त का मतलब समझ लेना कि जो भी चीज़ हमारे सामने उपस्थित है उसे देखकर उसके बारे में सोचना क्या कहलाता है, मूर्त चिंतन कहलाता है। जैसे मेरे सामने क्लास टीचर खड़े हैं, ठीक है, मैं उनके बारे में सोच रहा हूँ, तो ये मूर्त चिंतन है, ठीक है। या मेरा कोई मेरा कोई फ्रेंड है वो मेरे सामने खड़ा है, ठीक है, हम उससे बात कर रहे हैं, उसके बारे में हम सोच रहे हैं। या कोई फूल है, ठीक है, हमारे सामने खिला हुआ है, तो हम उसके बारे में सोचने लग जाएँ। या क्रिकेट हो रहा है, क्रिकेट को देखते देखते उसके बारे में सोचने लग जाएँ, तो ये मूर्त चिंतन कहलाता है। लेकिन ऐसी चीज़ों का चिंतन करना जो हमारे सामने उपस्थित नहीं है, जैसे कि हम लोग विद्यालय में बैठे हैं अपनी क्लासरूम में, अब सोच रहे हैं कि आतंकवादी आए हैं, ठीक है, हमारे स्कूल पे हमला कर रहे हैं, हमें बचाना है अपने स्कूल को, हीरो बनना है हमें, ठीक है, तो ये अमूर्त चिंतन है। हमारे सामने तो वो चीज़ें नहीं हो रही, लेकिन फिर भी हम वो कर रहे हैं, तो ये अमूर्त चिंतन कहलाता है, ठीक है। तो ये जो बाल्यावस्था वाले बच्चे होते हैं, जो इस एज में आते हैं बच्चे, वो सिर्फ मूर्त चिंतन कर पाते हैं, वो अमूर्त चिंतन नहीं कर पाते। अमूर्त चिंतन हम कब करना शुरू करते हैं, जब हम 12 से ऊपर हो जाते हैं, ठीक है, एज से ऊपर पहुंच जाते हैं, किशोरावस्था में पहुंच जाते हैं, तब हम अमूर्त चिंतन करते हैं। और इस अवस्था में हम लोग क्या करेंगे बाल्यावस्था में, तो सिर्फ मूर्त चिंतन करेंगे, जो चीज़ हमारे सामने उपस्थित है हम सिर्फ उसी के बारे में सोचेंगे, ठीक है। क्लियर हो गया होगा आपको। नेक्स्ट पॉइंट है कि वस्तुओं को संचित संग्रह करने की प्रवृत्ति, ठीक है। इस एज में हम लोग क्या करते हैं बाल्यावस्था में कि जो कोई भी चीज़ पड़ी होती है तो हम लोग उसे कलेक्ट कर लेते हैं। जैसे हम लोग किसी पहाड़ी इलाके में चले गए तो हमें गोल गोल पत्थर पहली बार देखने को मिल रहे हैं, तो हमने क्या किया, सारे पत्थर धीरे धीरे करके भर लिए, ठीक है। तो मैं भी ऐसा कर चुका हूँ तो मुझे पता है। तो ऐसे हम लोग क्या करते हैं कि चीज़ें संग्रह करना शुरू कर देते, कोई अलग चीज़ मिल गई, कॉइन्स वगैरह पहले लोग कलेक्ट करने लग जाते थे, अलग टाइप की जो मिलते थे, ठीक है। बहुत सारी चीज़ें संग्रह करने की हमें आदत होती थी, या मान लीजिए कोई हमारी फेवरेट चीज़ है तो उसे हम लोग कलेक्ट करना शुरू कर दिए। तो ये वस्तुओं को संचित संग्रह करने की प्रवृत्ति भी किसमें आती है, बाल्यावस्था में आती है। फिर नेक्स्ट है टोली दल समूह की आयु। तो ये भी क्वेश्चन बनेगा कि टोली दल समूह की आयु किस एज को कहते हैं, तो वो बाल्यावस्था को कहते हैं। किशोरावस्था से कंफ्यूज मत होना, ठीक है, क्योंकि किशोरावस्था में भी हम लोग दल में रहते हैं, टोलियों में रहते हैं, लेकिन सही आंसर इसका होता है बाल्यावस्था, ठीक है। इसमें क्या करते हैं हम लोग स्कूल जाना शुरू कर देते हैं, ठीक है, हमारे फ्रेंड्स वगैरह बनते हैं तो हम उनके साथ खेलना शुरू कर देते हैं। आपने अपनी गलियों में देखा होगा, आस पड़ोस में बच्चों को देखा होगा कि वो टोली में रहते हैं, खेलते रहते हैं, शाम को चिल्लाते रहेंगे, इधर से उधर साइकिल चलाते रहेंगे। तो ये बाल्यावस्था की एज है, ठीक है। तो ये बस टोली दल समूह की आयु भी किसे कहा जाता है, बाल्यावस्था को कहा जाता है। फिर है मिथ्या परिपक्वता का काल। तो ये तो हमने पढ़ ही लिया, मिथ्या परिपक्वता क्या होता है कि हम लोग मैच्योर बनने की कोशिश करते हैं वो बच्चे, लेकिन वो मैच्योर होते नहीं हैं, ठीक है। तो मिथ्या परिपक्वता का काल भी किसे कहा जाता है, बाल्यावस्था को कहा जाता है। तो ये सारे क्या हो जाएंगे, तो मिथ्या परिपक्वता का काल, टोली दल समूह की आयु, वस्तुओं को संचित संग्रह करने की प्रवृत्ति, मूर्त चिंतन की अवस्था, ये सारे किसमें आ जाते हैं, बाल्यावस्था की ये विशेषताएं हैं, ठीक है। अगर लिखने को आएगा तो आप लिख लेंगे, ठीक है, क्लियर हो गया होगा। अब हम बाल्यावस्था में जो शारीरिक विकास होता है, जो फिजिकल डेवलपमेंट होता है, उसके बारे में बात कर लेते हैं, कौन कौन सा चेंजमेंट आता है बच्चों में। तो पहला है कि बालिकाओं का भार बालकों के भार से अधिक हो जाता है, ठीक है। इस एज में क्या होता है कि जो बालिकाएं होती हैं उनका जो वजन होता है वो लड़कों की अपेक्षा क्या हो जाता है, अधिक हो जाता है। दूसरा है कि जो दांत होते हैं, दांत वगैरह, तीत वगैरह, तो उनकी संख्या कितनी हो जाती है, तो 28 हो जाती है। वो पहले 20 तक रहती है शैशवावस्था में, लेकिन इस एज तक कितनी हो जाती है, तो इस एज तक 28 हो जाती है उनकी संख्या, ठीक है। तीसरा है कि मस्तिष्क का विकास 5-6 वर्ष तक लगभग 90% तथा 10 वर्ष तक 95% तक हो जाता है। तो ये भी चीज़ हमने पढ़ी थी मानसिक विकास में, इस पॉइंट्स को आप लिख सकते हैं कि जो मानसिक विकास में क्या होता है, हमने पढ़ा था शैशवावस्था में कि 5 से 6 वर्ष तक 90% जो मस्तिष्क होता है उसका विकास हो जाता है, लेकिन जब हम 10 वर्ष तक के होते हैं, जब तक हम बाल्यावस्था को कंप्लीट करते हैं, तब तक ये विकास कितना हो जाता है, तो ये 95% तक हो जाता है, ठीक है। धड़कन की गति कितनी होती है, तो धड़कन की गति 85 पर मिनट हो जाती है, ठीक है। उसमें कितनी थी, 140 पर मिनट थी शैशवावस्था में, इसमें कहाँ तक हम पहुंच जाते हैं, तो इसमें 85 पर मिनट तक पहुंच जाते हैं, ठीक है। और हड्डियों की संख्या की बात करें तो वो 350 होती है, ये चीज़ भी आप याद रखना। अब हम मानसिक विकास की बात कर लेते हैं, तो ये कहा गया था कि 5 से 6 वर्ष तक 90% तक मस्तिष्क का विकास होता है, वहीं 10 वर्ष में 95% तक मस्तिष्क का विकास हो जाता है। अब बचता कितना है, 5%, और 5% तक हम पाँच परसेंट को बढ़ाने के लिए हम क्या करते हैं, जिंदगी भर पढ़ते रहते हैं, कुछ ना कुछ सीखते रहते हैं, तो वो वही 5% तक होता है, ठीक है। जिज्ञासा का विकास भी हो जाता है बाल्यावस्था में। जिज्ञासा का विकास शैशवावस्था में नहीं होता, जिस शैशवावस्था में क्या कि हम क्वेश्चन नहीं पूछते, हम देखते तो बहुत सारी नई चीज़ें, जैसे हम आग से जल गए, बच्चे जल गए, तो फिर आग में हाथ नहीं डालते, लेकिन वो पूछते नहीं है किसी से कि हम आग से क्यों जल जाते हैं। लेकिन जब हम बाल्यावस्था में आते हैं तो हम पूछने लग जाते हैं कि मम्मी हम इससे क्यों जल रहे हैं, हमें इससे क्यों दूर रहना है, हमें ऐसे कैसे चोट लग जाती है, वो करके बहुत सारे क्वेश्चन करते हैं बाल्यावस्था में बच्चे।
तो जिज्ञासा का विकास हो जाता है। फिर है कि 11 वर्ष तक तर्क, निरीक्षण एवं शक्ति का विकास हो जाता है। अगर हम कोई भी नई चीज़ देखते हैं तो उसका निरीक्षण करने लग जाते हैं, ठीक है, कि जेसीबी है कैसे खोद रही है, ये सारी चीज़ हमने देखना शुरू कर दिया, ठीक है, तर्क करना शुरू कर देते हैं, ठीक है, तो इन सब का विकास हो जाता है बाल्यावस्था में। फिर है कि स्मरण शक्ति का भी विकास हो जाता है कि हम चीज़ें याद रखने लग जाते हैं। शैशवावस्था में क्या हुआ क्या नहीं हुआ हम सब भूल जाते हैं, लेकिन बाल्यावस्था में क्या है, स्मरण शक्ति का भी विकास हो जाता है, तो हमें थोड़ी थोड़ी चीज़ें याद रहने लग जाती हैं, ठीक है। तो ये बाल्यावस्था में मानसिक विकास के बारे में हो गया। इन पॉइंट्स को आप लिख सकते हैं अगर मानसिक विकास के बारे में लिखने को आता है। अब हम बात करेंगे बाल्यावस्था में सामाजिक विकास की, यानी कि सोशल डेवलपमेंट की, कि सोशल डेवलपमेंट कैसा होता है। तो देखिए, विद्यालय में नए मित्र बनाता है बच्चा, ठीक है, विद्यालय जाना शुरू कर देता है, तो जब विद्यालय जाएगा तो नए नए दोस्त बनेंगे उसके, तो ये सोशल डेवलपमेंट होने लग जाता है धीरे धीरे कि हम लोग घुलने मिलने लग गए हैं, लोगों से बात करना शुरू कर रहे हैं, ठीक है। अधिकतर समलिंगी समूह में रहता है, समलिंगी मतलब सेम जेंडर रहता है, जैसे लड़का है तो उसके लड़के ही दोस्त होंगे, ऐसा नहीं है लड़कियाँ दोस्त बनाने लग जाए वो, ठीक है, चाहता होगा लेकिन नहीं बना पाता है, ठीक है, बात जो करता है वो समलिंगी समूह में ही रहता है वो, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखना कि विद्यालय में नए मित्र बनाता है, तो ये भी सोशल डेवलपमेंट का पार्ट हो गया। दूसरा कि अधिकतर समलिंगी समूह में रहता है, जैसे लड़का है तो लड़कों के ग्रुप में रहेगा, लड़की है तो लड़कियों के ग्रुप में रहेगी, ठीक है। खेल की भावना का विकास हो जाता है, हम लोग आपस में मिलजुल कर खेलने लग जाते हैं, ठीक है, आस पड़ोस में अपने बच्चों को देखा होगा खेलने शुरू कर देते हैं, तो वो बाल्यावस्था में ही होते हैं। तो इन पॉइंट्स को हम सामाजिक विकास में लिख सकते हैं। अब बात करते हैं बाल्यावस्था में भाषा विकास की। भाषा विकास कैसे होता है बाल्यावस्था में? बालक एक शब्द से लेकर वाक्य विन्यास तक सभी क्रियाएं सीख लेता है। इसमें विद्यालय, पास पड़ोस, घर परिवार का सबसे अधिक प्रभाव पड़ता है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि शैशवावस्था में आपको पता है कि बच्चा जो होता है वो छोटे-छोटे से शब्द जो होते हैं वो बोलना शुरू करता है, लेकिन जब तक वो बाल्यावस्था में आता है तो वो क्या करते हैं, एक शब्द से लेकर पूरा पूरा वाक्य बोलना वो शुरू कर देता है, ठीक है। तो बालक क्या है कि एक शब्द से लेकर वाक्य विन्यास की जितनी भी क्रियाएं हैं वो सारी सीख लेता है। और सबसे ज़्यादा फर्क किसमें किसका पड़ता है, तो सबसे ज़्यादा तो परिवार का पड़ता है कि परिवार कैसा है, ठीक है। अगर परिवार में बहुत ज़्यादा बोलने वाले लोग हैं तो बच्चा भी बहुत अच्छे से चीज़ों को बोल लेगा, ठीक है, बातचीत करना सीख जाएगा। उसके आस पड़ोस का फ़र्क पड़ता है, ठीक है। उसके बाद उसके विद्यालय का भी फ़र्क पड़ता है, ठीक है, विद्यालय में कैसे लोग हैं, कैसे टीचर्स हैं, कैसे दोस्त हैं, तो इन सब चीज़ों का बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ता है। तो यही कहा गया कि इसमें विद्यालय, पास पड़ोस और घर परिवार का सबसे अधिक प्रभाव पड़ता है बच्चे के भाषा विकास में। अब हम बात करते हैं संवेगात्मक विकास की, ठीक है। 2017 में पूछा गया है बाल्यावस्था में संवेगात्मक विकास कैसे होता है, इसके बारे में बताइए, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखना, क्वेश्चन आ चुका है 2017 में, जिसमें भी ऊपर डेट लिखी है, समझो ये इस साल में आया हुआ है पेपर में। संवेगात्मक विकास यानी कि इमोशनल डेवलपमेंट की की बात करें तो क्रो एंड क्रो ने क्या कहा है, तो क्रो एंड क्रो के अनुसार बाल्यावस्था में संवेगों का निरंतर परिवर्तन होता रहता है, ठीक है। आपने पढ़ा था कि शैशवावस्था में कोई भी संवेग नहीं होता, बच्चा सिर्फ उत्तेजना का अनुभव करता था, लेकिन इसमें क्या होता है, जब वो बाल्यावस्था में आता है तो संवेगों में निरंतर परिवर्तन होते रहते हैं, जो फीलिंग्स होती हैं, जो इमोशंस होते हैं, उनमें परिवर्तन होता रहता है। बालक में छह वर्ष की उम्र तक मुख्य आठ प्रकार के संवेग का विकास होता है। जब वो छह वर्ष का होता है तो उसमें मुख्य रूप से कितने संवेग का विकास हो जाता है, तो आठ प्रकार के संवेगों का विकास हो जाता है और बाल्यावस्था के अंतिम चरण तक संवेगों में परिपक्वता आ जाती है। और जैसे ही वो 11-12 वर्ष का होता है, अंतिम अवस्था में पहुंचता है बाल्यावस्था, तो इसमें थोड़ी मैच्योरिटी देखने को मिलती है उसके संवेगों में, ठीक है। तो ये संवेगात्मक विकास के बारे में हो गया बालक के, ठीक है, बाल्यावस्था में कि बालक में छः वर्ष की उम्र तक आठ संवेग जो होते हैं उनका विकास हो जाता है और बाल्यावस्था के अंतिम चरण तक संवेगा, संवेगों में क्या होता है, परिपक्वता आ जाती है, थोड़ी मैच्योरिटी आ जाती है। ऐसा नहीं कि बात बात पे रोना शुरू कर दे, बात बात पे हंसना शुरू कर दे, ठीक है, बातों को समझे ना, तो थोड़ी मैच्योरिटी उसमें आ जाती है, ठीक है। तो इसमें बाल्यावस्था के बारे में जितनी भी चीज़ें थी, जितने भी विकास थे, हमने सारे पढ़ लिए, ठीक है। हमने शारीरिक विकास पढ़ लिया, मानसिक विकास पढ़ लिया, भाषा विकास पढ़ लिया, ठीक है, संवेगात्मक विकास पढ़ लिया। अब हमने नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे किशोर अवस्था के बारे में, जो तीसरी स्टेज है चाइल्ड डेवलपमेंट की, ठीक है। तो उसे भी अच्छे से पढ़ेंगे। तो फिर अच्छे से पढ़ते रहिए, नोट्स बनाते चलिए, ठीक है, और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर करिए, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ होंगे तो हमें भी पढ़ाने में थोड़ा मजा आएगा, ठीक है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching this video.